पहले प्यार अंधा हुआ करता था, अब वो सब देखता है।
क्या है? <laughs>
पैसा, गाड़ी, प्रॉपर्टी, वो सब देखता है। तो अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा रिश्ता है जो इन वजह से है कि आपकी पोजीशन क्या है, आपका पावर क्या है, आपके पास पैसा कितना है, आपकी प्रॉपर्टी कितनी है, तो वो रिश्ता मतलबी है और मतलबी रिश्ते टिकते नहीं हैं।
हेलो दोस्तों, मैं Dr. Yogendra Singh Rathore आप लोगों के लिए लाया हूँ इनर वेलनेस ट्राइब का अगला एपिसोड। आज हमारे बीच बेहद ही क्रिएटिव और शानदार गेस्ट मौजूद हैं। बहुत लोग इनकी पोइट्री से इंस्पायर होते हैं, so please welcome Lovely Sharma on our show.
Thank you so much for having me sir.
So कैसे पोइट्री के प्रति आपका झुकाव आया और किस उम्र में लगा कि दिस इज़ माय कॉलिंग?
मैं जब एट्थ क्लास में थी तब से लिखना शुरू किया था, आई थिंक जहाँ तक मुझे याद है, और अपनी मन की बातें लिखती थी, वो बातें जो मैं किसी से नहीं कहती। वो होता है ना कि एक आपके अंदर एक बच्चा होता है जिसके अंदर बहुत एक बहुत बड़ा तूफ़ान चलता है, जो अपनी मन की बातें सिर्फ अपने मन के अंदर रखता है। उसको लगता है कि यार मैं अगर किसी को बताऊंगा तो वो या तो मुझे कमज़ोर समझेंगे या वो मेरा मजाक उड़ाएंगे। तो वो एक वो फियर ऑफ जजमेंट जो होता है वो आपको एक ऐसी कला दे देता है, मुझे लगता है, जिसकी वजह से या तो आप कुछ बन जाते हैं या फिर आप कुछ बनने की कोशिश करते हैं। तो बस तभी से मैंने लिखना शुरू किया और पढ़ती गई, लोगों को सुनती गई। मैं लाइक मैं ये बहुत मानती हूँ बात कि मैं थोड़ा कम पढ़ती हूँ लेकिन मैं सुनती बहुत ज़्यादा हूँ। तो चाहे वो नुसरत फ़तेह अली ख़ान साहब के गाने हों, चाहे वो जगजीत साहब की गज़लें हों, चाहे वो मेहंदी हसन साहब की गज़लें हों, चाहे आ, सा, साहिर लुधियानवी जी के हों, चाहे आनंद बख्शी साहब के गीत हों, मैं बहुत सुनती हूँ। और मेरा वो flavour of you know music भी वही है। मुझे पुराने गाने बहुत अच्छे लगते हैं।
चूँकि कई बार होता है कि बहुत सारे पोइट जो होते हैं वो किसी दर्द भरी स्टोरी से गुजरे होते हैं और वो अपने पेन को कहीं ना कहीं पोइट्री में उतारने का प्रयास करते हैं। वो किस हद तक सच है और कितना आपने देखा है उसे?
सच तो बिल्कुल नहीं है।
ओके।
हाँ, मतलब जब एक इंसान लिखता है, मैं आ, बाकियों का तो नहीं कह सकती बट अपने बारे में मुझे इतना पता है कि मुझे लिखने के लिए किसी दर्द ने मजबूर नहीं किया।
जी।
मैं लिखती थी कभी ज़िंदगी के बारे में, कभी आ, मौत के बारे में, कभी आ, ऐसी चीज़ों के बारे में जिसके बारे में कोई बात नहीं करता है, जैसे वर्जिनिटी टेस्ट हो गया, आ, आपका सोसाइटी के सो कॉल्ड रूल्स हो गए, मेंस्ट्रुअल साइकिल्स हो गई, इसके लिए किसी दर्द की ज़रूरत नहीं थी, इसके लिए एक बदलाव की ज़रूरत थी, इसके लिए एक you know opinion रखने की ज़रूरत थी। तो वहाँ से दर्द का तो मुझे नहीं पता, मेरी ऐसी कोई सैड स्टोरी भी नहीं है <laughs> जो मैं कहूँ कि नहीं यार दिल टूटा तो मैंने शायर बनना चुन लिया।
तो मतलब वो एक एस्पेक्ट है बस पोइट्री।
Yes, it is an aspect, yes it helps.
राइट। कुछ कुछ लोगों में ट्रिगर मेरे ख्याल से अंदर का पोइट हो जाता है।
हाँ, वो कहते हैं ना कि जो दर्द से गुजरता है वो दर्द के बारे में ज़्यादा अच्छे से बात कर पाता है। और एक बहुत पुरानी कहावत है कि जिस तन बीते वो तन जाने, कि जिस तन के ऊपर बीतती है वही जानता है कि उस रूह पे क्या गुजरी है। लेकिन शायर सबकी रूह को पहचान लेता है, शायर को ज़रूरत नहीं होती कि उसके ऊपर कोई दर्द आए।
राइट। बहुत बार मैं ये देखता हूँ कि पोइट्री और writing has a healing effect. So many times when you suppress, maybe कोई बैड इवेंट नहीं हुआ है, बट जैसा आपने कहा कई बार कुछ बातें ऐसी हैं जो हम अंदर दबा के चलते हैं, सप्रेशन में चलते हैं। तो do you believe in the healing power of writing और पोइट्री और any incidents that you can share where it has helped you और your students और एनीवेयर?
बिल्कुल सर, अ, पता है क्या होता है, जब आप किसी से बात नहीं कर पाते हैं ना, तो आपके अंदर वो जो घुटन होती है ना, वो आपको खोखला कर देती है, वो आपको खा जाती है। और मैं हमेशा एक चीज़ बोलती हूँ कि अगर आपके पास कोई नहीं है ना बात करने के लिए, आपके माँ बाप नहीं सुनते हैं, आपके दोस्त नहीं सुनते हैं, आपका प्रेमी, आपका भाई, आपका बहन, अगर कोई नहीं है जो आपकी बातें सुने, एंड सबसे बड़ा दुख जो होता है वो तन्हाई से ज़्यादा जो होता है वो होता है ना सुने जाने का।
Right,
Loneliness is you know on the second step. अगर आप फर्स्ट स्टेप की बात करेंगे तो आप लोगों के बीच में सराउंडेड होंगे, आपके आसपास बहुत सारे लोग होंगे, एक भीड़ होगा, एक हुजूम होगा आपके आसपास, लेकिन कहीं ना कहीं आप उस भीड़ में भी अकेले होगे क्योंकि कोई आपको सुनने वाला नहीं है, उस भीड़ का कोई फ़ायदा ही नहीं है। तो अगर ऐसी कुछ चीज़ है आपके मन में जो आप किसी को नहीं बयां कर सकते हो, तो आप लिख दो, आप कागज़ पे उतारो, उस कागज़ पे लिखो और उसको जला दो, उसको फ्लश कर दो, आपको जो मन आए वो करो। ज़रूरी नहीं है कि आप दुनिया को जाके वो चीज़ें सुनाओ या दुनिया उसको पढ़े।
right,
It is not necessary कि आपको अगर लिखना है तो वो लोगों को पेश करना होगा। आप खुद के लिए लिखो। जब आप डायरी लिखते हैं तो आप खुद के लिए लिखते हैं, डायरी आपकी अपनी दोस्त होती है। आप अपनी मन की बातें डायरी में ऐसे लिखते हो कि जैसे आप किसी को कहानी सुना रहे हो।
true.
तो अपनी कहानी सुनाना, अपनी कहानी बताना ज़रूरी है।
और ये जो being heard and being understood, ये एक बहुत अच्छा पॉइंट आपने दिया जो बहुत लोगों में मिसिंग होता है। और अभी आप थोड़ी देर पहले ही आप कह रहे थे कि कागज़ को सुनाओ, कहीं ना कहीं कागज़ भी सुन लेता है आप जो कहते हैं उसे। ये क्रिएटिव प्रोसेस, इंस्पिरेशन, जैसे जब भी आप कोई कविता लिखते हो तो वो इंस्पिरेशन कहाँ से आती है? कोई ऑब्जर्वेशन से आती है? और क्रिएटिव प्रोसेस किसी भी कविता का कैसे शुरू होता है, मन में क्या चलता है? I would love to know that.
जब आप कोई भी कलाकार हो तो आपके मन में ना आप हर चीज़ को लेके एक अलग विचार रखते हो। अगर आपके सामने कोई लाइट रखी है तो एक आम इंसान उसको लाइट के तौर पे देखता है, बट एक कलाकार उसको रोशनी के तौर पे देखता है। रोशनी का मतलब उम्मीद होता है, जो आपको कहीं से निकाल के लेके आएगी, आपके अंदर का जो अंधेरा है वहाँ से निकाल के लेके आएगी।
राइट.
तो हम हमेशा चीज़ों को अलग तरीके से देखते हैं। मुझे लगता है कि कलाकार थोड़ा सा पागल होता है, थोड़ा संकी होता है। उसको समझने के लिए आपको थोड़ा सा संकी होना पड़ेगा, आप वैसे नहीं उसकी बातें समझ सकते हो। तो जब आप लिखते हो या फिर जब आप किसी भी चीज़ में होते हो, क्रिएटिव प्रोसेस में होते हो, मेरे साथ तो भगवान की थोड़ी सी मतलब एक कहते हैं ना कि एक मेहर रही है कि चलते फिरते कुछ काम करते करते एक अचानक से एक वो थॉट आता है, एक एक लाइन या एक वर्ड ऐसा आता है, फिर उसके आसपास आप घूमना शुरू करते हैं। वो कहते हैं ना कि आप किसी भी चीज़ का जब आप आप एक पौधा जब लगाते हैं तो एक बीज आता है, वो बीज अपने आप को पौधा बनाने में फिर पेड़ बनाने में अपना एक वक्त लेता है। It is not you know एक वन मिनट प्रोसेस और you know two minute instant thing कि आपके दिमाग में अभी कोई लाइन आई है तो एकदम इंस्टेंटली वो कोई गाना या कोई कहानी या कोई कविता बन जाएगी। हर चीज़ का एक वक्त होता है। एक वो, वो आपने एक चीज़ नोटिस की होगी कि जब बच्चा भी पेट में आता है तो वो नौ महीने लेता है, नौ महीने का टाइम लगता है उसको बड़ा होने में, उसको डेवलप होने में। एक पेड़ को बड़ा होने में वो अपना वक्त लेगा। तो ऐसे ही कविता है, आपके पास एक कोई एक आइडिया आएगा, कोई एक लाइन आएगी, आपको किसी की कोई बात अच्छी लग जाएगी, किसी का कोई ख्याल अच्छा लग जाएगा और आप बस उसी के आसपास वो फिर घूमते रहते, वो फिर अटक जाते दिमाग में,
फिर वो अंदर वो बुनता रहता है, बुनता रहता है, बुनता रहता है।
वो बुनता रहता है। आप यकीन नहीं मानेंगे, पिछले दो हफ्ते से मेरे दिमाग में सिर्फ एक लाइन चल रही है और मुझे उसके आगे की लाइन आ ही नहीं रही है। एंड वो ऐसा है कि मोहब्बत में कहाँ कब कुछ किसी को याद रहता है, वो बस इतना सा ख्याल है और मैं उसके आगे कुछ नहीं कर पा रही हूँ।
ओके। <laughs>
And it is not creative block, I don't believe in the word creative block कि ऐसा कुछ होता है। इट इज़ जस्ट कि एवरीथिंग टेक्स टाइम
हर चीज़ का एक जेस्टेशन पीरियड है, तो उसी में ही वो फ्रूटेशन पे आएगी, वरना।
और कई चीज़ बनी ही होती है अधूरी रहने के लिए।
अच्छा, ये भी है।
सो, अपने पोइटिक एंगल से आप अगर बताएं तो what is the meaning of love? एक एक पोइट लव को, या फिर आपने अभी मोहब्बत की बात की, उसको किस तरीके से देखता है?
मेरे लिए मोहब्बत एक ऐसा एहसास है ना, जो सबसे पहली जो उसकी बुनियाद होती है वो होती है भरोसा, उसके बाद होती है इज़्ज़त। जब आप उस इंसान पे भरोसा करते हो कि वो आपकी नादानियों को झेलेगा, वो आपके बच्चे को जो आपके मन का बच्चा है उसको समझेगा, बिना अपने वो ना एक नाप तोल का तराजू लिए कि ये एक ऐसा मीटर में फिट होनी चाहिए, आपका बैठने का तरीका, आपका उठने का तरीका, आपका बोलने का सलीका, उसका कुछ मीटर नहीं है। वो आप जैसे हो वो आपको वैसा अपनाएगा। तो एक तो वो भरोसा, उसके बाद आती इज़्ज़त कि वो आपकी इज़्ज़त कर रहा है।
ट्रू,
इज़्ज़त हमेशा दो तरीके से होती है, एक बंद कमरे में और एक बाहरी दुनिया में।
सो ट्रू,
अगर आप बाहरी दुनिया में दिखावा कर रहे हैं और आप बंद कमरे में आके वही अपनी वो कितना फ्रस्ट्रेशन, अपने मन के जो जितने भी बोझ हैं वो दूसरे इंसान पर डाल रहे हैं कि तुम्हें ऐसा कर देना चाहिए था, तुम्हें वैसा रहना चाहिए था, अगर वो सब चीज़ें हैं, अगर आप उसकी इज़्ज़त नहीं कर सकते हो तो वहाँ प्यार नहीं है। और प्यार आपको ना इज़्ज़त करना सिखाता है, चाहे वो आपके साथ पार्टनर Ralationship में हो या ना हो। वो आपको उस you know उस रिश्ते के बाद आपको बदनाम करना नहीं सिखाएगा। कई बार ये हम लोगों की ना बहुत बड़ी नाकामयाबी है कि हम एक रिश्ते में होते हैं, हम अपने आप को एक रिश्ते में झोंक देते हैं और जब वो रिश्ता ख़त्म हो जाता है किसी वजह से, तो हम दूसरे इंसान को गलत ठहराने लगते हैं।
ट्रू, बहुत ब्लेमिंग होती है, डर्टी गेम हो जाता है।
बहुत ज़्यादा।
यस,
एंड हम दूसरे को इतना नीचे गिरा देते हैं और ये भूल जाते हैं कि कहीं ना कहीं गलती तो हमारी भी होगी, कुछ तो ऐसा हुआ होगा कि जिसकी वजह से उसका मन छूट गया, या फिर वो कहते हैं ना कि एक रिश्ता ज़बानी तौर पे ख़त्म करने से पहले जहन में ख़त्म होता है। आप उसको मन में पहले ख़त्म कर देते हो कि यार नहीं हो रहा, शायद मुझे बोल देना चाहिए, तो तुम्हारे जानने से पहले वो रिश्ता जा चुका होता है। और अगर वो रिश्ता चला गया है ना तो उसकी इज्जत करना सीखो। प्यार हमेशा इज्जत करना सिखाता है, भरोसा है, इज्जत है, तो आपके लिए वो Ralationship सक्सेसफुल है। और मैंने कहीं पढ़ा था कि पहले प्यार अंधा हुआ करता था, अब वो सब देखता है, पैसा, गाड़ी, प्रॉपर्टी, वो सब देखता है।
क्या है? <laughs>
तो अगर आपकी ज़िंदगी में कोई ऐसा रिश्ता है जो इन वजह से है कि आपकी पोजीशन क्या है, आपका पावर क्या है, आपके पास पैसा कितना है, आपकी प्रॉपर्टी कितनी है, तो वो रिश्ता मतलबी है और मतलबी रिश्ते टिकते नहीं हैं।
अनकंडीशनल लव जैसी चीज़ होती है, एग्जिस्ट करती है।
बिल्कुल होती है।
ओके,
आपके माँ बाप आपसे अनकंडीशनल लव करते हैं, वो प्रेम होता है।
आप अपनी माँ के साथ कभी कभी तलाक नहीं ले सकते हो। आप उनसे लड़ लोगे, आप उनसे कितना भी झगड़ लोगे, लेकिन लड़ झगड़ने के बाद में भी आप कभी उनके डिसरिस्पेक्ट नहीं करोगे। वन, आपको एक सेंस ऑफ ट्रस्ट रहेगा उनके ऊपर कि मैं अपनी ज़िंदगी में कितनी भी ठोकर करके आ जाऊं, वो इंसान ऐसे है मेरी ज़िंदगी में, आपका बाप ऐसा है आपकी ज़िंदगी में जो आपका कंधे पे हाथ भी रखेगा, आपकी पीठ भी थपथपाएगा, वो आप अगर गिर जाओगे तो आपको उठाएगा भी। वो प्यार होता है। प्यार आपको आपका ही एक बेहतर वर्जन बनाता है, आपको वो अपग्रेड करता है, वो आपको बदलता नहीं है। Love is not about the change, it is about you know making you a better person. अपनी ही ज़िंदगी में आप कैसे you know एक चीज़ों को बदलाव ला सकते हो, आप कैसे। और अगर आप बहुत दुखी रहने वाले इंसान हो, आप बहुत सोचते हो सोचते हो किसी चीज़ को लेके, तो प्यार आपको कंट्रोल करेगा। अगर आपको किसी चीज़ को लेके इनसिक्योरिटी है, आपको किसी चीज़ को लेके डर लगता है कि यार पता नहीं होगा नहीं होगा, मैं कर पाऊँगा नहीं कर पाऊँगा, तो वो प्यार ना आपको हिम्मत देता है। वो प्यार होता है। एंड अनकंडीशनल लव होता है, आपके मन में होना चाहिए।
माता पिता के अलावा
बिल्कुल होता है। मैं अपने पति से करती हूँ, आप अपने बच्चों से करते हो, आप अपने भाई से करते हो, आप अपने बहन से करते हो।
किस तरी किस तरीके का होता है? जी।
अनकंडीशनल लव अगर आप अपने जहन में रखोगे ना कि मैं अगर किसी से रिश्ते में आऊँगा, वो आपके अंदर से शुरू होना चाहिए, वो आपके अंदर पनपना चाहिए। अगर आपके अंदर ये है कि मुझे इस इंसान से कुछ नहीं चाहिए अपनी ज़िंदगी में, बस साथ चाहिए, अगर मैं झगड़ूँ भी तो इसी से झगड़ूँ, अगर मेरे को अपनी खुशियाँ बांटनी है तो इसी से बांटनी है, मुझे प्यार करना है तो इसी से करना है, मुझे अगर रोना है तो मुझे इसी के कंधे पे सर रख के रोना है। वो अगर आपके मन में होगा तो आप उस इंसान से वैसा प्यार कर पाओगे।
किस तरीके से दिखता है? अगर सपोज़ एक हस्बैंड वाइफ के Ralationship में, बाकियों में तो बहुत क्लियरली दिखता है, एक माता पिता के एग्जाम्पल में बहुत क्लियरली बहुत सारी जगहों पे देखने मिल जाता है। तो एक हस्बैंड वाइफ में अगर एक अनकंडीशनल लव है तो वो किस तरीके का दिखता है?
एक इंसान है जो बहुत ज़्यादा बोलता है और एक इंसान है जिसको चुप रहना पसंद है। चुप्पी उसको अपनाना पसंद है जब वो उदास होता है, जब वो तकलीफ़ में होता है। और ये मोस्टली हर इंसान के अंदर होता है कि कई बार ऐसा वक्त आता है जब लगता है कि नहीं यार बस ख़त्म करते हैं, मुझे शांति से बैठना है। अगर आप ये चीज़ खुद के लिए चाहते हैं तो आप दूसरे को भी दो। जब आप अपने सामने वाले इंसान को समझने लग जाओगे, जब आप उसकी, वो कहते हैं ना कि आप उसके जूतों में पैर फंसा के देखो तो आपको पता लग जाएगा कि कितने घिसे हैं, उसके मन में कितनी तकलीफ़ है। तो एक हस्बैंड वाइफ के Ralationship में या बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड के Ralationship में बहुत ज़रूरी होता है आपको ये समझना कि सामने वाला इंसान कहना क्या चाहता है। अगर वो कुछ नहीं कह पा रहा है तो उसकी आंखें क्या कह रही हैं।
उसके मन में क्या चल रहा है। क्योंकि जब तक आप बात नहीं करोगे, जब तक आप दूसरे की सुनोगे नहीं, जब तक आप उतना ब्लेम ही करते रहोगे कि तुमने ये नहीं किया, तुमने वो नहीं किया, तुम ऐसे कहते हो, तुम वैसे कह देते हो, जब तक आप दूसरे इंसान को ब्लेम करते रहोगे, गलतियाँ निकालते रहोगे, तो वहाँ पे सोल्यूशन का कोई ऑप्शन ही नहीं बचता है।
Right.
Husband wife relationship is a work. आपको हर दिन उसमें अपने आप को झोंकना है। आप पूरा दिन खुश नहीं रहते हो ना, आप छोटी छोटी चीज़ों को लेके खुश हो जाते हो, आप फिर कभी कोई एक छोटी सी चीज़ हो जाएगी जिसको लेके आप उदास हो जाओगे। तो वो रिश्ता ऐसा ही है कि आपको एक दूसरे को अगर आप हर वक्त खुश नहीं कर पा रहे हो तो जब वो दुखी है तो उसको समझ लो, उसकी चुप्पी को समझ लो।
राइट. कई बार कुछ रिश्ते बड़े टॉक्सिक होते हैं, राइट, कि you try to be positive but there is toxicity in relationship. और कई लोग जब ब्रेकअप से गुजरते हैं तो बहुत लंबे समय तक उससे डील नहीं कर पाते, वो जो लेट गो करना है या मूव ऑन करना है, तो ऐसे लोगों को आप क्या सलाह दे सकती हैं कि जो बिना अपने दिल को कड़वा किए लाइफ में मूव ऑन कर सकें?
आपके पास एक सुपर पावर दी है भगवान ने, जिसे हम गट फीलिंग कहते हैं। आपको ना दूसरे इंसान के बर्ताव में बदलाव पता लग जाता है, आपको पता लग जाता है कि वो रिश्ता अब नहीं चल रहा है, वो इंसान आपके साथ तो मौजूद है फिज़िकली बट इमोशनली वो जा चुका है।
राइट।
और अगर आपका मन ये कह रहा है ना कि ये रिश्ता आपके लिए सही नहीं है, आप उस इंसान के साथ बूढ़ा नहीं हो सकते हो, आप उस इंसान के साथ एक कमरे में पचास साठ साल नहीं ज़िंदगी गुजार सकते हो, तो फिर उस रिश्ते में रहने का कोई फ़ायदा नहीं है। आपको कितनी ही बड़ी आदत हो, प्यार कुछ नहीं है, प्यार आदत होता है। आदत का मतलब है कि आपको उसके साथ रहना पसंद है, आपको उसकी हर चीज़ पसंद है, उसका गुस्सा करना, उसका अटखेलिया करना आपको सब पसंद है, वो आदत है। लेकिन अगर वो इंसान आपके ऊपर इतना हावी हो रहा है कि आप अपनी आँखों की, वो कहते हैं ना, अपनी आँखों को कभी सुखा ही नहीं पा रहे हो, वो हमेशा ही भीगी हुई है, तो वो रिश्ता कब तक ज़िंदा रहेगा? उस रिश्ते को तो सिर्फ आपने पकड़ने की कोशिश की है ना।
राइट।
एक बहुत छोटी सी नज़्म थी जो मैंने लिखी थी कि एक इश्क था, एक तू था, एक इश्क था, एक तू था, ना तू मिला ना इश्क मिला, कुछ तो था दरमियाँ, क्या था किसे पता। एक डोर थी खिंची खिंची, एक और तू, एक मैं खड़ी, मैंने कस के थामी थी वो डोर जो तूने छोड़ दी, छूटा बहुत कुछ मगर तेरी याद मैंने थाम ली, धुंधली सी एक कोने में तस्वीर तेरी टांग दी, आंखें मीच कर अपनी फिर एक सुकून की सांस ली।
वाह,
एक इश्क था, एक तू था, ना तू मिला ना इश्क मिला।
क्या बात है, ब्यूटीफुल।
तो वही है कि अपने पास यादें रखो, यादों में बुनियादें रखो। बुनियाद कच्ची थी तुम ये समझो और उसको जाने दो, उस रिश्ते को जाने दो। अपने पास अच्छी यादें रखो, मन में कड़वाहट मत रखो। जो तुमने अच्छे पल अपने साथ बिताए थे उनको अपने पास रखो, संजो के रखो, उसको गंदा मत करो। क्योंकि हम लोगों की ना बहुत, इंसान की जात ही बहुत गंदी है। मैं कहती हूँ कि इंसान, हम लोगों की आदत होती है कि हम जब किसी चीज़ को ढूंढने जाते हैं, एक अच्छी याद को ढूंढने जाते हैं, तो उसमें से बहुत कुछ निकल के आता है।
<laughs>
गुस्सा, नफ़रत, फरीब, लापरवाही सब निकल के आती है, बस वो अच्छी याद नहीं मिलती। तो जब हम किसी रिश्ते को, वो रिश्ता जो ख़त्म हो चुका है उसको याद करते हैं ना, तो हम उसकी सारी गंदी बातें याद रखते हैं। उस जहर को अपने मन में ना, अपनी नसों में बस घोलते रहते हैं। और जब तक आप अपने मन को साफ नहीं करोगे तब तक कुछ नहीं बदलने वाला। मूव ऑन क्या है? मूव ऑन का मतलब ये है कि जो चला गया है उसे जाने दो, क्योंकि वो तुमको ना बस एक थोड़े से पार्ट के लिए कुछ सिखाने के लिए आया था। क्योंकि जब एक इंसान आपकी ज़िंदगी से जाता है तो या तो वो आपकी बेहतरी के लिए जाता है या आपको बेहतर बना के जाता है। या एक तो आप सीख जाते हो कि यार ऐसे लोगों पे तो भरोसा नहीं करना, या फिर मेरी गलती ये थी, ये दोबारा नहीं दोहरानी।
सही बात है,
रिश्ते को जाने दो, उस इंसान को जाने दो जो आपके साथ नहीं रहना चाहता, उसको फिर होल्ड करने का कोई फ़ायदा नहीं है।
नाइस, सो ट्रू।
आप कब तक उसको होल्ड करके रखोगे, कब तक पकड़ के रखोगे? एक दिन ऐसा आएगा जब वो एक झटके से हाथ छुड़ाएगा और वो चला जाएगा और आप कुछ नहीं कर पाओगे।
उनको जो चिड़िया भी जिस ब्रांच पे बैठी होती है उस ब्रांच को उसे छोड़ना पड़ता है तभी हवा में उड़ सकती है।
एग्जैक्टली।
ऐसा नहीं हो सकता है ब्रांच भी पकड़ी रहे और उड़ भी जाए।
आप एक चीज़ पे कभी नहीं टिके रह सकते हो। अगर आप कहोगे कि मैं यहीं खड़ा रहूँगा उसी मोड़ पे, तो ना तो आप आगे बढ़ पाओगे ना कोई और आगे बढ़ पाएगा। दूसरे इंसान ने तो रास्ता बदल लिया है। वो कहते हैं कि लोगों की मंजिल एक है, हम हमसफ़र बनेंगे। हमसफ़र कोई नहीं बनता, वो बस हम राही बनते हैं कि वो एक रास्ते पे साथ चलते हैं।
राइट।
वो एक रास्ता ऐसा आएगा जब वो अपना मंजिल के लिए अपने मोड़ बदल लेगा, आपको अपने मोड़ बदलना पड़ेगा, आपका सफ़र अलग होगा।
मैं आपके कई वीडियोस देखता हूँ तो यू आप मेन को बहुत सपोर्ट करते हैं, ठीक है, और जो कि एक यूनिक चीज़ है क्योंकि आप सोशल मीडिया पे देखें तो वुमेन के सपोर्ट में बहुत सारी बातें आपको मिलेगी और मेन के सपोर्ट में कम चीज़ें देखने मिलती है। तो क्या इसके पीछे कोई रीज़न है, कोई स्टोरी है, या फिर ये नेचुरल है? कैसे एक मैन की भी जहन में क्या चलता है, उसके मन में कई जो सप्रेस चीज़ें हैं उनको आप कई बार हाईलाइट करती हैं, तो हाउ दैट स्टार्टेड?
एक बहुत छोटा सा इंसिडेंट हुआ था। मेरी शादी को पाँच महीने हुए थे और मेरे घर में आग लग गई थी। मैं और आदि अकेले उस घर में रहते थे बॉम्बे में।
वो जब घर में आग लगी ना, तो मैं, औरत क्या होती है, बहुत सेंसिटिव, बहुत इमोशनल, वो अपने जज्बात बयां कर देती है। आदमी नहीं करता है। आदमी अपने अंदर हर चीज़ को घुमाता रहता है, जिम्मेदारी उसके जहन में चलेगी, इमोशंस उसके जहन में चलेंगे, वो कभी एक्सप्रेस नहीं करेगा। वो बस बोलेगा अच्छा ठीक है, ये हो गया, अब ये करना पड़ेगा। मैंने उस वक्त में ना आदि को देखा कि मैं तो इमोशनली एकदम शैटर्ड हो चुकी हूँ कि यार घर में आग लग गई है, इतने प्यार से घर सजाया था, सिर्फ पाँच महीने हुए, क्या करे, अनजान शहर है, रात के डेढ़ बज रहे हैं, कहाँ जाए, किससे मदद मांगे। एंड उस वक्त आदि वाज लाइक कि तुम ठीक हो ना, मैं ठीक हूँ ना, ऐसा कोई लॉस नहीं हुआ है जो रिपेयर ना किया जा सके। और जब तक कोई ऐसा लॉस आपकी ज़िंदगी में डैमेज ना हो जो रिपेयर ना किया जा सके, तब तक उसको लेके उदास मत हो।
So true.
There is no point of grieving about something जिसको आप रिपेयर कर सकते हो। पैसा लगेगा, थोड़ा वक्त लगेगा, चीज़ें मैनेज हो जाएंगी। तुम ठीक हो, मैं ठीक हूँ, हमारा रिश्ता ठीक है, साथ मिलके करेंगे ना यार, घर है।
Right,
उस वक्त मैंने देखा कि एक आदमी ना एक घर में एक पिलर की तरह होता है। वो पिलर जो पूरे घर की छत को अपने ऊपर टिका के बैठा हुआ है। वो कहते हैं वो एक ऐसा पेड़ है जिसकी छाँव में हम सब पलते हैं। हमने अपने बाप को कमाते हुए देखा पूरी ज़िंदगी, मैंने अपने भाई को मेहनत करते हुए देखा पूरी ज़िंदगी, मैंने अपने पति को मेहनत करते हुए देखा पूरी ज़िंदगी। आपकी ज़िंदगी में आप किसी भी आदमी से मिलिए, वो सबसे पहले आपका प्रोटेक्टर बनता है। आपका दोस्त लीजिए, वो आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपका भाई आपको प्रोटेक्ट करेगा, आपका बाप आपको प्रोटेक्ट करेगा।
राइट,
वो एक ऐसा इंसान होता है जिससे आप कुछ भी मांग सकते हो। आपको कुछ खाने का मन करेगा, कुछ पहनने का मन करेगा, कहीं जाने का मन करेगा, कुछ लाने का मन करेगा, आप उसको बोलोगे। And I am not against women.
right,
मैं हर बार एक बात कहती हूँ, मैं मेंटालिटी के ख़िलाफ़ हूँ, मैं उस सोच के ख़िलाफ़ हूँ कि ज़िंदगी में हर आदमी से मिलिए। आप अगर रास्ते पे गुजरेंगे तो हर आदमी तो रेपिस्ट नहीं है ना।
राइट। बस इतना लगता है कि सिर्फ जो एक नेगेटिव एस्पेक्ट है वो उसके बारे में बहुत बात की जाती है, और ये जो एक वल्नरेबल और एक ऐसा पार्ट है एक मैन का जिसके बारे में खैर वो तो खुद तो बात करता नहीं है, तो I think that is what sometime needed.
एग्जैक्टली. कभी बात नहीं करता।
And
Exactly exactly. बहुत आसानी से हम जनरलाइज कर देते हैं कि सब आदमी एक जैसे होते हैं।
हाँ, सब आदमी एक जैसे होते हैं क्योंकि वो बिना उफ करे ना आपकी ज़िम्मेदारी उठाते हैं। वो कभी नहीं जताएंगे कि मैं तुम्हारे लिए अपनी पूरी ज़िंदगी कमा रहा हूँ, मैं अपनी पूरी ज़िंदगी सिर्फ इसलिए कमा रहा हूँ ताकि मैं घर बना सकूँ जिसमें मेरी बीवी आराम से सुकून से रहे, जिसमें मेरे माँ बाप आराम से सुकून से रहे, मेरे बच्चों को कोई कमी महसूस ना हो। वो अपनी ज़िंदगी दे रहा है ना, वो पैसा कमा के ला रहा है, किसके लिए ला रहा है? ताकि तुम्हारी ख्वाहिशें पूरी हो सके। और अगर आप उसको एक थैंक यू भी नहीं बोल सकते हो तो फिर आप इंसान ही नहीं हो।
राइट।
और आज आपके सामने बैठ के मैं चाहती हूँ कि जो भी मुझे देख रहा है, आपकी ज़िंदगी में अगर आप किसी भी आदमी से टकराएं, आप उसको थैंक यू बोलें। अगर आप थैंक यू भी नहीं बोल सकते ना तो आप उसकी तरफ स्माइल कर दें। हर आदमी को नीची नज़र से देखना ज़रूरी नहीं है, हर आदमी गलत नहीं होता है। क्राइम्स होते हैं, टॉर्चर होता है, हरासमेंट होता है, मैं डिफेंड नहीं कर रही हूँ, लेकिन मैं उन लोगों के लिए बात कर रही हूँ जिन्होंने अपनी ज़िंदगी दे दी आपकी ज़िंदगी बनाने के लिए, और आप इतने नाशुक्रे हैं कि आप ये कहते हैं कि आपकी ज़िंदगी में उन लोगों की कोई जगह नहीं है।
जेंडर इक्वालिटी पे आपके क्या व्यूज़ हैं?
देखो, जेंडर <laughs>
बड़ा डिबेटेबल पॉइंट रहता है, अलग अलग पर्सपेक्टिव, तो एक पोइट की नज़र से समझना चाहता हूँ।
कभी इक्वल नहीं होगा।
हाँ,
जेंडर इक्वालिटी पेपर में करना अलग बात है। जेंडर इक्वालिटी उस दिन मानी जाएगी जिस दिन लेडीज़ का बाथरूम और मेंस का बाथरूम अलग नहीं होगा। हम जेंडर इक्वालिटी की बात कर रहे हैं, लेकिन हमको बाथरूम अलग चाहिए, हमको मेट्रो में लेडीज़ सीट का रिजर्व चाहिए, हमको बस में जब हम ट्रैवल कर रहे हैं तो होली दिवाली पे हमको टिकट्स फ्री चाहिए। It is not gender equality, it is not praising the women.
Right,
Women empower तभी होती है जब वो खुद को काबिल समझती है। एक औरत को खुद को काबिल समझना बहुत ज़रूरी है। आप क्यों अपनी उम्मीदें, अपनी ख्वाहिशें किसी और के भरोसे लेके बैठे हैं कि वो आपको खुश करेगा, वो आपकी ज़िंदगी की ख्वाहिशें पूरी करेगा? क्यों करेगा? आप इतने काबिल बनिए, आप पढ़िए, आप लिखिए, आप कमाइए, आप आगे बढ़िए। मैं कहती हूँ हर औरत को पढ़ना चाहिए, हर औरत को बाहर निकल के दुनिया देखनी चाहिए। मैं भी एक वर्किंग वुमेन हूँ।
राइट,
मैं बस ये चाहती हूँ कि आप काबिल बनो। अ, एक बहुत छोटा सा इंसिडेंट है। मैं एक लेडीज़ से मिली, उसकी बेटी ट्वेल्थ क्लास में है एंड वो बिल्कुल नहीं पढ़ती। तो वो औरत एक मुझे एक बात कहती है कि यार तुम इनको समझाओ, बिल्कुल नहीं पढ़ती है ये, इसकी शादी होगी, कैसे नौकरी करेगी, क्या मतलब इसका करियर क्या होगा, फिर ये शादी भी करेगी, आगे बहुत टफ लाइफ है, आज की डेट में इतना कंपटीशन है, बहुत टफ है। The girl who was just 18 years old stated a point कि मैं क्यों करूं? जिससे मैं शादी करूंगी वो बिल्कुल कुछ नहीं करेगा क्या? वो कुछ नहीं कमाएगा क्या? तो मैं एक बात कहती हूँ कि मैं उस दिन दहेज के बारे में बोलना बंद कर दूंगी जिस दिन आप आदमियों की कमाई पूछना बंद कर दोगे।
<laughs>
आप आदमियों की कमाई देख के शादी करोगे। मैं एक औरत को एक मैसेज देती हूँ कि आप सिर्फ इसलिए पढ़िए ताकि ज़िंदगी में अगर कोई इमरजेंसी आ जाए, मान लीजिए कि आपके पार्टनर के साथ कुछ ऐसी दुर्घटना हो जाती है जिससे वो इनकेपेबल हो जाता है, या फिर आप लोगों का रिश्ता नहीं चल पाता है, या फिर कोई ऐसा मोमेंट होता है जिसमें पार्टनर इज़ नो मोर, तो आप कहाँ जाएंगे, किसके आगे हाथ फैलाएंगे?
जी।
आपको अपनी ज़िंदगी बनाने के लिए खुद काबिल होना पड़ेगा। तो इट इज़ नॉट अबाउट कि आपको बराबरी करनी है। आप उस दिन के लिए तैयार हो जब अगर आपके पास कोई भी नहीं होगा तो एटलीस्ट आप दो वक्त की रोटी तो खा सको। अपने लिए करो यार, किसी के लिए नहीं करना, किसी को दिखाने के लिए, किसी को जताने के लिए नहीं करना, अपने लिए करो।
कई बार एक विमेन जब अपना करियर बनाना भी चाहती है तो कई बार समाज की एक एक्स्ट्रा एक्सपेक्टेशन उस पर रहती है कि घर तो उसे संभालना ही पड़ेगा, भले even if she is working. So वो जो बैलेंस क्रिएट करना होता है, so how in those moments one can create that balance that she has to take care of the house as well because it is expected from the society, and plus at the same time she has to work on her ambition as well. तो वो जो एम्बिशन और हाउस होल्ड वर्क, इन दोनों के बीच का बैलेंस है वो कैसे मैनेज करें, और वहाँ पे कई बार एक कड़वाहट मन में आ सकती है किसी भी वुमेन में। So how do you see that?
घर संभालना और परिवार संभालने में बहुत थिन लाइन डिफरेंस होता है। समाज चाहता है कि आप घर संभालें, आप नौकरी भी करें, आप झाड़ू पोछा भी करें, आप खाना भी बनाएं, आप बच्चों को भी पालें, आप बच्चों को भी पढ़ाएं, आप सब काम करें। समाज की एक्सपेक्टेशंस हैं, समाज पे छोड़ देते हैं, आपको समाज को जवाब नहीं देना है।
Right.
लेकिन आपको अपने परिवार को तो देखना पड़ेगा। परिवार को देखना यह है कि आप उनका इमोशनल सपोर्ट तो बने, फाइनेंशियल सपोर्ट इंसान बने ना बने, उसका अपने परिवार के लिए इमोशनली प्रेजेंट होना बहुत ज़रूरी होता है, चाहे वो आदमी हो चाहे वो औरत हो। यहाँ दोनों की बात है, यहाँ सिर्फ एक इंसान की बात नहीं है। एक बाप भी जब बाहर जाता है कमाने के लिए तो घर आके हम लोग एक्सपेक्ट करते हैं कि वो बच्चों की एटलीस्ट कॉपी तो चेक करेगा, बच्चों के एकेडमिक्स पर तो ध्यान देगा। वो समाज की एक्सपेक्टेशंस नहीं है, वो परिवार की ज़रूरत है। तो आप समझें कि आपके परिवार की ज़रूरत क्या है। आपको अपनी माँ को देखना है, उनकी तबीयत ख़राब है तो उनके लिए दवाई लाना आपकी ज़िम्मेदारी है।
वो ज़रूरत है। आपके बच्चों की अगर पढ़ाई है, पेरेंट टीचर मीटिंग है, आपको उनकी कल्चरल एक्टिविटीज़ में पार्टिसिपेट करवाना है तो वो आपकी ज़िम्मेदारी है। वो स, समाज को आपको जवाब नहीं देना है। अगर आपने पैदा करा है तो पालो।
राइट
अगर आप ये सोच रहे हैं कि यार मैं कमा रही हूँ या मैं कमा रहा हूँ और मैं ये सब चीज़ें नहीं कर सकता, मैं चूल्हा चौका नहीं, मत करो। कमा रहे हो ना, दो हज़ार तीन हज़ार रुपये मेड को दे दो, वो बना देंगे, वो कर देंगे। बट इमोशनली प्रेजेंट होना ज़रूरी है।
सो ट्रू
परिवार इमोशन से चलता है। पैसे तो गरीब के पास भी नहीं होते ना, लेकिन वो खुश है, वो परिवार चला रहा है। तो पैसे आपकी ज़िंदगी में ज़रूरी होते हैं सिर्फ ज़िंदगी की ज़रूरतों के लिए।
ट्रू
समाज का ठेका मत लो, समाज कभी खुश नहीं होगा।
तो हमेशा जजमेंट रहेगा ही।
Exactly exactly. अगर आप ये सोचें कि समाज ने बोल दिया कि आप फॉर एग्जांपल लड़की है तो लड़की इंजीनियरिंग नहीं कर सकती है, एक बहुत बड़ा टैबू है। अगर लड़की है तो लड़की बाहर नहीं जा सकती है, विदेश नहीं जा सकती है, लड़की ये नहीं कर सकती, लड़की वो नहीं कर सकती है। तो समाज में जो वो बंदा बोल रहा है, फॉर एग्जांपल एक अंकल है जो बोल रहे हैं कि आपकी बेटी ऐसा क्यों कर रही है, बेटियों को नहीं करना चाहिए, तो आप उनसे बोले कि आपकी बेटी के टाइम पे आप हमारी बातें सुनोगे? अगर हम बोले कि हमें आपकी बेटी के लिए फलाना स्कूल नहीं पसंद, आप चेंज करवा दो, आप करवाओगे?
राइट
अगर हम बोले हमें आपकी बेटी के लिए ये आदमी नहीं पसंद, आप उसका रिश्ता तुड़वा दो, आप डिवोर्स करवा दो, आप करवाओगे? जब कोई और इंसान आपके कहने पे आपके ज़िंदगी मतलब अपनी ज़िंदगी में बदलाव नहीं कर रहा है, तो आप अपनी ज़िंदगी में उसके कहने पे बदलाव भी मत करो। समाज का ठेका मत लो, समाज कभी खुश नहीं होगा। समाज बना ही है सिर्फ बातें करने के लिए, और समाज कोई नहीं होता, समाज आसपास में बैठे हुए लोग होते हैं।
यस लोग उनकी सोच उनकी विचारधाराएं।
आप जिनके आप जिनके आसपास रहेंगे आपका वही समाज होगा।
ट्रू
आज मैं जिन लोगों के साथ उठती बैठती हूँ उनको इतना अधिकार नहीं है कि वो मेरी पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करें। तो आपको एक बाउंड्री बनानी पड़ेगी कि आप किसको कितना इंटरफेयर करवाओगे अपनी ज़िंदगी में, अपने घर में। अगर आप किसी को घर में बैठाओगे, घर में घुसाओगे, बहुत पुरानी कहावत है, तो वो तो फिर चीज़ों में नुक्स निकालेंगे। आप जिसको अपनी ज़िंदगी में पर्सनल लाइफ में इंटरफेयर करने का मौका ही नहीं दोगे तो उसको क्या पता, उसके पास कोई राइट ही नहीं है।
राइट
किसी और देश शहर में कोई इंसान बैठ के मेरे बारे में क्या सोच रहा है या वो मेरे से क्या उम्मीदें लगा रहा है, it is not my responsibility. वो उसकी उम्मीदें हैं, उस पर छोड़ दो। आप अपनी ज़िंदगी, अपना परिवार, अपने घर पे ध्यान दो, बस।
डू यू थिंक कि सोशल मीडिया आने से कहीं ना कहीं ये जो लोगों की नज़र में कुछ करने का जो बोझ है या जो रिकग्निशन, सिग्निफिकेंस और कहीं ना कहीं वैलिडेशन ढूंढ रहे हैं लोग बहुत ज़्यादा सोशल मीडिया पे, उसका क्या इम्पैक्ट देखती हैं आप इंसान की एक वर्दीनेस पे, सेल्फ इमेज पे?
एक मैंने लाइन पढ़ी थी कि हमारी ज़िंदगी में ना खुश रहना बहुत आसान है, लेकिन खुश दिखना बहुत मुश्किल। हम खुश रह सकते हैं, हम छोटी छोटी चीज़ों में खुश हो सकते हैं, लेकिन हमें अपने आप को खुश दिखाना है सोशल मीडिया पे कि आज हम इतने फैंसी रेस्टोरेंट में गए हैं, इतने प्यारी जगह पे गए हैं, ये स्पॉट पे घूम रहे हैं, हम ये एक्सपेंसिव ब्रांड्स पहन रहे हैं। ये हमको लोगों को दिखाना है कि लोग हमें कुछ समझें। मैं अगेन वही बात कहूँगी कि कोई इंसान आपके बारे में क्या सोच रहा है, उस वजह से आप अपनी ज़िंदगी ख़राब मत कीजिए। आप अगर अपनी ज़िंदगी के बारे में खुद सोचेंगे, आप अपने ऊपर ध्यान देंगे, अपनी पढ़ाई पे ध्यान दो, अपने करियर पे ध्यान दो, अपने एम्बिशंस पे ध्यान दो, आप देखो कि आपका पोटेंशियल किस चीज़ में अच्छा है, आपकी स्किल्स क्या हैं, आप किस चीज़ में बेस्ट हैं। आपको अगर बातें करना पसंद है तो आप बातें कीजिए, आपको खाना बनाना पसंद है आप खाना बनाइए, आपको ड्राइंग करना पसंद है, आपको पेंट करना पसंद है, डांस करना पसंद है, आपको एक्स वाई जेड जो भी चीज़ें करना पसंद है आप करिए, लेकिन इस वजह से मत करिए कि दुनिया मेरे बारे में क्या सोचेगी। और अगर आप सोशल मीडिया की फेम के बारे में बात करते हैं तो हर कोई आजकल कंटेंट क्रिएटर है, इन्फ्लुएंसर है, ये हैं लोग।
Yes,
There is a difference between creative people and influencers, you know, and content creators too. Content creation कुछ भी हो सकता है, एक क्रिंज कैटेगरी भी होती है, एक एजुकेशनल कैटेगरी भी होती है, एक इंफॉर्मेटिव कैटेगरी भी होती है। आप कुछ भी बना सकते हैं, बट आप क्या बना रहे हैं वो आपको देखना पड़ेगा। एंड अगर आप कोई भी चीज़ कर रहे हैं अपनी ज़िंदगी में, मैं, मैं हर बार ये बात कहती हूँ, अगर आप पैसे के लिए कर रहे हैं मत कीजिए, अगर आप फेम के लिए कर रहे हैं मत कीजिए, अगर आप किसी को नीचा दिखाने के लिए कर रहे हैं मत कीजिए, अगर आप किसी को इम्प्रेस करने के लिए कर रहे हैं तो मत कीजिए, अगर आप खुद के लिए कर रहे हैं तो कीजिए, क्योंकि फिर ये चारों चीज़ें खुद ब खुद हो जाएंगी।
सो ट्रू।
पैसा भी आएगा, फेम भी आएगा, लोग खुश भी होंगे, इम्प्रेस भी होंगे और बुरा भी मानेंगे। लेकिन वो सिर्फ तब होगा जब आप खुद के लिए डिसीजंस लेंगे, आप खुद के लिए स्टैंड करेंगे, खुद को इम्पोर्टेंस देंगे। Self importance is very much needed.
जो सेल्फ इम्पोर्टेंस या सेल्फ लव की जो बात है, बट आजकल हम देखते हैं तो लोग इतना ज़्यादा कंपैरिजन पे अपनी सेल्फ एस्टीम को रखते हैं कि मैं कितना वर्दी फील करता हूँ, ये मैं लोगों से कंपेयर करता हूँ और फिर व्यक्ति ये समझता है कि मेरी वर्थ इतनी है। सोशल मीडिया पे अगर हम देख लें तो लोग मेरे कितना लाइक आ रहा है, उसका कितना लाइक आ रहा है, उस पर अपनी वर्थ डिसाइड करने लग जाते हैं। सो सेल्फ लव का एक बहुत बड़ा रोल यहाँ पे आता है। सो और क्या तरीके हो सकते हैं एक सेल्फ लव अपने अंदर कल्टीवेट करने के लिए?
खुद से बातें करो। There is a word called self introspection. लोग आपको संकी कहेंगे, लेकिन आप खुद से बातें तो करते ही हैं। आपका एक आवाज़ है जो मन की आवाज़ होती है, आपके अंदर जो आपकी बातें सुनती भी है, आपके मन में वो चलती है, वो किसी को सुनाई नहीं देती। आप पूरा दिन कुछ भी करें, जब आप रात को बैठें सुकून से, तो आप खुद से एक सवाल पूछें कि आज मैंने जो कुछ भी किया उसमें क्या सही था, क्या गलत था, क्या सही हुआ आपके साथ और क्या गलत हुआ आपके साथ। और अगर उसमें कोई ऐसी चीज़ है जिसके ऊपर आप बदलाव ला सकते हैं, आप अपने अंदर बदल सकते हैं, आप आने वाले डिसीजंस में चेंज कर सकते हैं। दो रास्ते हमेशा होते हैं, एक हाँ का और एक ना का। तो वो तभी आपको समझ में आएगा, वो क्लैरिटी ऑफ थॉट्स तभी आएगी जब आप खुद से बातें करना सीखोगे। जब खुद से बात करना सीखोगे तो आपको पता लग जाएगा कि आपको क्या चाहिए। एंड व्हेन यू नो ना कि आपकी एक चेहरे पे मुस्कान लाने के लिए ये नंबर्स की ज़रूरत नहीं है।
Right.
It is just you know आपका खुद का एक वो क्या, नहीं यार क्यों उदास रहना है, ये चार दिन की ज़िंदगी है जिसमें से तीन दिन गुजर चुके हैं, अगला दिन आने वाला है नहीं आने वाला आपको नहीं पता।
राइट.
तो खुश रहो अपने आप के लिए। आप तभी जीना सीख सकते हो जब आपको ये पता लगे कि ये स्माइल बहुत इंपॉर्टेंट है।
True.
उदास और परेशान तो हर कोई है। अगर आप खुश नहीं रहोगे तो आपके आसपास भी खुशियाँ नहीं आएंगी। लोग भी सोचेंगे ना यार कि ये हमेशा ही दुखी रहता है, ये हमेशा ही परेशान रहता है, इससे क्या बात करनी है।
Right.
ये हम लोग भी बोल देते हैं कि यार ये तो बहुत, जब देखो क्राई बेबी है, ये जब देखो किसी ना किसी चीज़ को लेके क्रिटिसाइज़ करता रहता है, बुराई करता रहता है। अगर छोटी चीज़ भी होगी तो उसको लेके नुक्स निकालता है कि ऐसा नहीं होना चाहिए था, वैसे नहीं होना। लेट इट बी ना, छोड़ दो। आप जिस चीज़ को बदल नहीं सकते उसके बारे में बात ही मत करो। छोटी छोटी चीज़ों को लेके don't be a critical person about everything, don't be a emotional fool person about everything. कि अगर मेरे को किसी ने फ़ोन नहीं किया तो मेरी दोस्ती टूट जाएगी, अरे ऐसी थोड़ी दोस्ती होती है। मेरे को बर्थडे विश नहीं किया तो तुम तुम मेरे से प्यार नहीं करते हो, तुमने एनिवर्सरी पे गिफ्ट नहीं दिया, तुम मेरे से प्यार, ये सब चीज़ों से ऊपर है एक ज़िंदगी, वो ज़िंदगी जो आपकी अपनी है।
उस पर ध्यान दो, अपनी खुशी पे ध्यान दो। दुनिया आपको सिर्फ परेशान करने के लिए बैठी हुई है। दुनिया की एक्सपेक्टेशंस, दुनिया का टॉर्चर, दुनिया की बातें, दुनिया के ताने हमेशा रहेंगी। It is you and only you जिसको अपना ख्याल रखना है।
सो, जब काम करते हो, ट्रैवल करते हो, उन सब में जब अगर एक्सॉशन, बर्नआउट या स्ट्रेस फील होता है तो how, what is your techniques to maintain your mental health?
सच्ची बताऊं, एक बकेट लो, उसमें गर्म पानी आधा बकेट भर दो, थोड़ी सी कॉफ़ी, एक सैशे कॉफ़ी, काला नमक या सफ़ेद नमक जो आपको ठीक लगे, एंड उसमें पैर डुबो के बैठ जाओ, सब ठीक है ज़िंदगी में।
हाँ। हाँ। ओके। ये बिल्कुल ही नया टेक्निक बता दिया आपने, कॉफ़ी डाल के।
यस, वन, एक तो वो आपके अंदर से सारा स्ट्रेस खींच लेती है, बिकॉज जो आपके ये जो नीचे का ये जो एरिया होता है ना, तलवे जिनको हम बोलते हैं, इसके अंदर सारा स्ट्रेस होता है।
ओके, राइट, हाँ, ओके,
जब आप इसको आराम दोगे तो आपकी बॉडी का स्ट्रेस निकल जाएगा। बॉडी का स्ट्रेस निकलेगा तो ये जो ये शोल्डर पॉइंट्स है और ये जो दिमाग है
क्लीन हो जाएगा। Lovely. So now before we move to the rapid fire, any last lesson uh, that you want to give to our audience? एक शेर या कविता भी और एक लेसन जो आप लोगों को देना चाहेंगे।
हाँ, पहले एक शेर, गुलजार साहब का एक शेर है, मैं अभी आते देख के पढ़ूंगी दोस्तों, याद नहीं है मुझे। <laughs> तेरी मर्जी से ढल जाऊं हर बार, तेरी मर्जी से ढल जाऊं हर बार, ये मुमकिन तो नहीं, मेरा भी कोई वजूद है, मैं कोई आईना तो नहीं।
वाओ,
ये गुलजार साहब ने इतनी प्यारी चीज़ बोली है कि आप अपने वजूद को वजूद को ज़िंदा रखिए, दूसरों की मर्ज़ी क्या है उसमें ढलने की ज़रूरत नहीं है।
ब्यूटीफुली एक्सप्लेन्ड.
एंड एक मतलब पता नहीं मुझे किसका है, बट ये मैंने पढ़ा था एंड ये मुझे इतना हिट कर गया। एक तो राहत इंदौरी साहब का शेर है कि हर कोई अ, दोस्त नहीं होता हाथ मिलाने वाला, कि जो जो आपसे हाथ मिला रहा है वो आपका दोस्त नहीं है। There is a difference between your friend and your professional relationship और पर्सन you are meeting, वो दोस्त नहीं है।
Right.
तो ये है कि बातों की मिठास में भेद नहीं खुलते, बातों की मिठास में भेद नहीं खुलते, मोर को देख के कौन कह सकता है कि वो सांप खाता होगा।
<laughs> राहत इंदौरी साहब का किसका था ये?
नहीं, ये, ये आई डोंट नो किसका है, but it hit like hits me, it was like मोर इतना सुंदर है बट मुझे कभी नहीं पता था कि वो सांप खाता है।
एनोनिमस है। वाओ, मतलब सांप को तो कितना गंदी नज़र से भी देखा जाता है कि सबसे ज़्यादा चालाक और क्लेवर जो है उसे the most beautiful thing is eating. <laughs> Wow.
Beautiful. So now we will move to rapid fire.
Yes,
Ready for the rapid fire?
always ready.
एक लाइन में वुलनरेबिलिटी में छुपी स्ट्रेंथ को कैसे डिफाइन करेंगे?
जब आप अपने मन की बातें किसी को बताते हैं तो आपका जहन खाली होता है,
राइट।
वो बोझ आपको परेशान नहीं करता। और जब आपके मन से बोझ उतर जाएगा ना तो आप मजबूत बन जाओगे।
आप अपने स्कार्स को स्टार्स में कैसे बदलते हैं?
उनके बारे में शर्म मत करो, उनको रहने दो।
राइट,
There is a scar here, मैं इसको कभी नहीं छुपाती।
right,
ये मेरे गले में छेद है, which is like from birth. इसकी एक बार सर्जरी हो चुकी है एंड अगर आज मैं, मैं कभी इमोशनल होंगी या मैं कभी रोऊँगी तो यहाँ पे, अ, एक फ्लूइड, वाइट फ्लूइड जैसा आएगा and this hole get blocked.
Okay.
तो मैं रो नहीं पाती हूँ, but I am the most emotional person. मैं छोटी छोटी चीज़ों को लेके, जैसे कहते हैं ना कि अंदर बैठ जाती हूँ, तो इसको छुपा के मुझे कुछ नहीं मिलेगा। तो आप जो है आप दुनिया को दिखाओ।
फिर बात ने परसेप्शन की कि आप अगर पहले के ज़माने में जो राजा होते थे वो अपने स्कार्स को फ्लॉन्ट करते थे कि जिसके पे जितना स्कार है मतलब वो it's a sign of bravery. और वहीं कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि एक पिंपल हो जाता है तो घर से बाहर निकलना बंद कर देते
एग्जैक्टली। एक्ने पैचेस आ गए हैं आजकल तो, छुपा दिया कंसीलर से, ग्रीन कंसीलर, ब्राउन कंसीलर सब।
हैं। लेटिंग गो की ब्यूटी को कुछ शब्दों में कैसे कैप्चर करेंगे आप?
जाने दो, क्योंकि शायद यही सही भी हो और वक्त की ज़रूरत भी।
अपने Ralationship में से कोई पास्ट मिस्टेक जो आपने लेसन में टर्न की हो?
कभी भी ना किसी इंसान को अपने वजूद के साथ खिलवाड़ मत करने दो। आपको अगर कोई चीज़ बुरी लगी है तो उसको बताओ, कोई चीज़ अच्छी लगी है तो बताओ, आपको क्या फील हो रहा है आप बताओ। When you don't express your you know feeling कि आपको ये चीज़ हर्ट हो गई है या फिर उसको ये नहीं बोलना चाहिए था, you know there is a boundary जो एक इंसान को हम क्रॉस करने देते हैं Ralationship में कि चल कोई बात नहीं यार, छोड़ देते हैं, कोई बात नहीं, प्यार है। नहीं, इज्जत का एक दायरा होता है, हर इस, हर इंसान को वो बना के रखना चाहिए।
अपने अंदर की दुनिया को समझने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट पहला कदम क्या है?
खुद से बातें करो,
एक अच्छा लिसनर बनने के लिए अपने आप को कैसे तैयार करें?
शांत रहना सीखो,
सपने और हकीकत के बीच की दूरी को कैसे संभालते हैं?
हिम्मत से,
ज़िंदगी के मुस्कुराहट और आंसुओं में आपको सबसे ज़्यादा सीखने को किससे मिला है?
मुस्कुराहट से,
ट्रूली इंडिपेंडेंट लाइफ जीने के लिए कौन सी तीन चीज़ों को सेक्रीफाइस करना पड़ता है?
किसी भी चीज़ को नहीं।
आपके हिसाब से ज़िंदगी की सबसे बड़ी आयरनी क्या है?
कि हम चाहते तो हैं कि दूसरा इंसान हमको खुश रखेगा, लेकिन हम ये मानते नहीं हैं कि दूसरा इंसान हमको खुश रखेगा।
आपके लिए खुशी का असली मतलब क्या है?
डीप ब्रीथ।
<laughs>
बस आप जिंदा हो, यही सबसे बड़ी खुशी है।
सही बात।
आप सांस ले रहे हो, इससे बड़ा क्या चाहिए? चुटकी लगती है टपकने में। <laughs>
एक्चुअली
तो आपको और क्या चाहिए? आपकी सांसें चल रही हैं, बाकी सब आ जाएगा।
आपकी लेटेस्ट, सबसे लेटेस्ट कोई शायरी या पोइट्री कुछ भी जाने से पहले, या फिर जो आने वाली हो अभी तक आपने लॉन्च नहीं करी है, ऐसा कुछ?
करो तो सोच कर करना, ये बस तबाह करता है।
आ,
करो तो सोच कर करना, ये बस तबाह करता है। मोहब्बत को बाज़ारों में बड़ा रुसवा करता है। ये इश्क है बड़ा कमज़र्फ, ये इश्क है बड़ा नादान, चोट दिल पर नहीं करता, रूह पर वार करता है।
क्या बात है।
करो तो सोच कर करना, ये बस तबाह करता है।